आज मैं आपको एक ऑफेंटिक बेंगॉली फिश करी बनाना दिखाऊंगी फिश करी मेरिन मस्टर्ड पेस्ट इसको हम लगे बेंगॉली में माचे जालवी बोलते हैं तो यह तो कोई भी फिश से हम लोग बना सकते हैं तो तो टोड़े आ इम एकिंग इट विद् मैकरेल फिश यह मैंने 1.5 kg मैकरेल फिश लिया हुआ है जिसको मैंने मैरिनेट कर दिया है विद सॉल्ट एंड टर्मरिक पाउडर आप इसके जर कोई और रोगू कतला कोई और में फिश ले सकते हैं और उसके साथ मुझे चाहिए रहेगा यह मैंने 5 ब्रीन चिलीस लिये हैं मैं सारे एक साथ नहीं डालूंगी मैं लास्ट में 2-3 डालूंगी ऐसे ही साबूत तो इससे थोड़ा फ्लेवर भी आएगा और ज्यादा तीखा भी नहीं होगा बट अगर आप तीखा चाहते तो आप और मिर्ची भी डाल सकते हो और एक में पेस्ट बनाऊंगी इन दो ग मतलब यह 2 टेबल स्पून येलो मस्टर्ड सीज, 1 इंच जिंजर और इस तू ग्रीन चिली इन सब को मैं एक साथ विट वोटर एक फाइन पेस्ट बना लूंगी और उसके साथ मुझे चाहिए 5 फोडों पांच फोडों तो टेस्ट अन दिस अलमोस्ट हाफ टीश्पून त मस्टर्ड ओल तो चलिए अब पहले कोकिंग शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने कडाई में मस्टर्ड ओएल को गरम करने के रख दिया है और अब जैसे ही ओएल गरम हो जाएगा दनाय विल फ्राइदा फिश इन्ट इंट इट कि अफिश को मैंने डोनों साइच साथ में से ष्राइ कर लिया है तो एक साइच अलमOST तू तो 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 त्री मिनिट लग रहा है मेडियम ख्ले में फ्राइच कर लिए तो नाव माइच फिश हम बिंग फ्राइच एचर अब मैं इसको और निकाल लोगी निकाल है और उसी ओयल में नाँ आदिंग पांच कोड़ ओन टर्मरीक पाउडर मैं यह मस्टर्ड पेस्ट आड़ कर लिए इसमें मैंने 2 ब्रीन चिली और 1 इंच ओ जिंजर डाला था अब मैं उसको आड़ कर दूंगी इस ओयल में आड़ कोडन तर उस्तंड सकार आडर, दिएर्ट अंगी आडो अ बेखें अदस्तों ड्यात एल इसघट और आड़ और गएक सुआड़ मैं पड्जमियत क्वेज् Flexion आड़ ग्ड़ कवार अवार आड़ी तितो आड़ कर एक समीठ नहीं आड़। और इसको अब में और के गदफना में और इसको अब मैं कबर कर लेक हैं त्री टू फोर मिनुट्स के लिए क्या कूप नशी करोंगी आ श्लो फ्लेम में अब मेरा ये फिश नहीं रेडी हो गया है और अब मैं ग्यास को आफ कर दूंगी बंद करने के पहले मैं थोड़ा सा मस्टर्ड ओयल स्प्रिंकल कर दूंगी कच्छा मस्टर्ड ओयल अलमस्ट 1 तेबल स्पूम अब मैं गैस को आफ कर रह रहे हूँ और इसको बापस कवर कर रख दूंगी और इसको इंदेग उसके ताए 10 बिन्ट के रेच रेस्ट करने दूंगी आइसके बाद ही ये बेस्ट रखता है खाने में वेल इस इसके बार आख में नहीं शर्खिस र झाल झाल